धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होई, माली सींचे सो गड़ा, ऋतु आए फल होई। नमस्कार, सादर प्रणाम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम आपके समक्ष उपस्थित है एक Medical Astrology का विषय लेकर। यह जो विषय रहेगा वो पूरा किडनी स्टोन के आधार पर रहेगा। बॉडी में बनने वाले किडनी स्टोन के ऊपर हमने थोड़ा छोटा मोटा रिसर्च किया है, तो आज हम आपके समक्ष यह विषय को लेकर उपस्थित है। बॉडी में किडनी स्टोन क्यों बनता है, कौन सी प्लानिटरी पोजीशन के कारण किडनी स्टोन बनता है, कौन सी ऐसी ग्रहों की युतियाँ होती है और कौन से ऐसे ग्रहों के नक्षत्र में बैठते हैं तब किडनी स्टोन बनता है। यह सब हम आपको सब स्टेप बाय स्टेप सब सूत्र बताएंगे, एग्जाम्पल के साथ, चार्ट के साथ बताएंगे। तो कृपा करके आप जो है वो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, तब आपको सब चीज़ें जो है वो समझ में आएंगी। सूत्र नंबर एक, अगर किसी व्यक्ति की जन्म पत्रिका में शुक्र राहु की युति पाई गई है, जब भी शुक्र राहु साथ में होते हैं तब व्यक्ति को किडनी स्टोन हंड्रेड परसेंट बनता है। जब बृहस्पति राहु यानी कि गुरु राहु साथ में है तब भी व्यक्ति के अंदर किडनी स्टोन बनता है। जब भी गुरु ग्रह की महादशा में राहु की अंतर्दशा आती है तब भी व्यक्ति के अंदर किडनी स्टोन बनता है। राहु की महादशा में गुरु की अंतर आती है तब भी व्यक्ति के अंदर किडनी स्टोन पाए गए हैं। शुक्र ग्रह की महादशा में राहु की अंतर आती है तब भी किडनी स्टोन पाए गए हैं। राहु की महादशा में शुक्र की अंतर आती है तब भी किडनी स्टोन पाए गए हैं। जब भी शुक्र राहु के नक्षत्र में आता है, आर्द्रा, स्वाति या शतभिषा, अगर किसी व्यक्ति की जन्म पत्रिका में शुक्र आर्द्रा, स्वाति और शतभिषा नक्षत्र में पाए गए हैं तब भी व्यक्ति की बॉडी में स्टोन बनता है। जब भी बृहस्पति यानी कि गुरु ग्रह आर्द्रा, स्वाति और शतभिषा नक्षत्र में जब भी पाए गए हैं राहु के नक्षत्र में, तब भी व्यक्ति के अंदर किडनी स्टोन बनता है। और लास्ट में हम आपको बताएंगे कि जब भी जन्म के बृहस्पति के ऊपर से राहु का गोचर जब भी होता है तब भी व्यक्ति के अंदर किडनी स्टोन पाए गए हैं। जब भी शुक्र के ऊपर से राहु का गोचर जब भी होता है तब भी व्यक्ति के अंदर किडनी स्टोन पाए गए हैं। और ऐसा हमने कई सारे चार्ट में देखा है कि जब भी व्यक्ति की जन्म पत्रिका में शुक्र राहु तो मुख्यतः है ही, यह तो किडनी स्टोन बनाने में कारगर साबित होते ही है दोनों प्लैनेट्स, उसके बजाय और तीसरा और चौथा प्लैनेट्स भी है। ये तीसरा प्लैनेट है मंगल, मार्स। जब भी मंगल सिक्स्थ हाउस में बैठता है तब भी व्यक्ति की बॉडी में किडनी स्टोन बनाता है। और इन सभी जो ग्रहों का मांजरा है वो पूरा चंद्रमा पर टिका हुआ है, क्योंकि अगर व्यक्ति पानी कम पिएगा तो व्यक्ति की बॉडी में हंड्रेड परसेंट स्टोन बनेगा। व्यक्ति क्षार वाला भोजन लेगा तब भी व्यक्ति की बॉडी में क्षार इकट्ठा होगा और वो स्टोन के रूप में रूपांतरित हो जाएगा। और यह सभी जो सूत्र है वो कहीं ना कहीं लागू होंगे। और यह जो चंद्रमा है वो शनि राहु केतु से युत या दृष्ट या पाप कर्तरी दोष में या केमद्रुम दोष में जब भी पाया गया है तब भी व्यक्ति के अंदर कहीं ना कहीं जो है वो पानी कम पीने की वजह से भी किडनी स्टोन पाए गए हैं। तो ये भी चार प्लैनेट्स में ये भी मुख्य प्लैनेट्स लास्ट वाला है चंद्रमा, उसके हिसाब से भी स्टोन बनता है। लेकिन मुख्यतः शुक्र और बृहस्पति की युति राहु के साथ ऐसे सूत्र के आधार पर भी ज़्यादातर वही सूत्रों में पाया गया है कि तब भी ज़्यादा स्टोन बनता है। लेकिन जब भी शुक्र राहु, जो भी हमने सूत्र पहले चार बताए, शुक्र और बृहस्पति का कनेक्शन बता के, उन सब में भी हमने कहीं ना कहीं चंद्रमा को दूषित पाया है। चंद्रमा राहु साथ में और शुक्र जो है वो राहु के नक्षत्र में, या बृहस्पति राहु साथ में और चंद्रमा साथ में, तीनों साथ में, तब भी हमने किडनी स्टोन पाए गए हैं। देखो ये जो किडनी स्टोन है ना, वो ऐसी कोई मेजर बीमारी नहीं है, लेकिन जो किडनी स्टोन जिस व्यक्ति को बनता है ना, उसको आप पूछना कि उसका पेन कितना होता है। ये जो है ना, उसको पेन बहुत होता है, ये आ, कोई सहन नहीं कर पाता, इतना पेन किडनी स्टोन में होता है। जब तक व्यक्ति को इंजेक्शन या जब तक इंस्टेंट दवाई नहीं लेता है तब तक वो है ना उछल कूद करता है, इतना पेन किडनी स्टोन में होता है। तो यह सभी सूत्र थे, हम आपको बताएंगे एग्जाम्पल के साथ, हम आपको बताते हैं। आप देखिए स्क्रीन पर पहली जन्म पत्रिका है, उसमें देखिए आप शुक्र राहु जो है वो पाए गए हैं साथ में। और दूसरी जन्म पत्रिका आप देखिए, मंगल इसका सिक्स्थ हाउस में है, उनको भी किडनी स्टोन बना है। और तीसरी पत्रिका आप देखिए, इनके होरोस्कोप में बृहस्पति राहु साथ में है। चौथी पत्रिका देखिए आप, इनका जो बृहस्पति है वो राहु के नक्षत्र में है। और पांचवी पत्रिका आप देखिए, इनका होरोस्कोप में शुक्र राहु के नक्षत्र में है। तो यह सभी पत्रिका ही हम एग्जाम्पल के तौर में आपके समक्ष प्रस्तुत की थी ताकि आपको थोड़ी देखने में आसानी हो। तो यह विषय लाने का तात्पर्य मेरा यही है कि आपके होरोस्कोप में भी ऐसे आपको योग दिखते हैं तो आपको उनके ऊपर पहले से ही काम कर देना शुरू कर देना चाहिए, ताकि आप जो हो इन सभी तकलीफों से आप जो हो थोड़े कम दुखी होकर निकल सके। तो आपको जो है अगर आपकी पत्रिका में यह दोष यह योग पाए गए हैं, हमने जो पाँच छः सूत्र बताए हैं, तो आप जो हो फटाक से प्रतिदिन जो है कम से कम बारह से पंद्रह ग्लास पानी पिए और जो भोजन है जिनमें क्षार की मात्रा ज़्यादा रहती है वो कम मात्रा में भोजन लीजिए। अगर आपको कोई भी ज़्यादा दिक्कत रहती है तो आप अपने फैमिली डॉक्टर को भी बता के कंसल्ट कर सकते हैं। आपको यह सब्जेक्ट, यह विषय, यह सूत्र अगर आपके होरोस्कोप में या कोई अन्य के होरोस्कोप में पाए गए हैं तो आप कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा, तो हमको बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको यह वीडियो Medical Astrology का एक नए विषय में हमने ऐसा लगा कि हमें कुछ नया देना चाहिए यूट्यूब के ऊपर, तो वाकई में आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपा करके वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए ताकि अन्य लोगों भी यह वीडियो का यह जो भी सूत्र बताया है उनका लाभ अन्य व्यक्ति भी ले पाए। अगर आप अपनी खुद की व्यक्तिगत जन्म कुंडली अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। और फिर हम आपके समक्ष ऐसे कई सारे नए नए विषयों को लेकर Medical Astrology में आते रहेंगे। नमस्कार।